नमस्कार दोस्तों देखे कोई भी टेक्नालोजी अगर मार्केट में आती है नहीं नहीं तो उसमें क्या होता कि सुरो सुरो में उसमें बहुत सारे प्राब्लम भी देखने को मिलते हैं आस्ते आस्ते उसमें जैसे से प्राब्लम आते हैं उसमें वो सारी चीजें सुधार भी की जाती है इसलिए आप देखते हैं कि कोई भी मुबाइल अगर आता है मार्केट में तो भी उसमें उसके रिविव किये जाते हैं और उसके जो परफार्मेंस देखे जाते हैं देखें इस वाले इनवर्टर में बहुत सारे प्राब्लम देखने को मिले हैं और वह प्राब्ल में कोई विटार्स फार्मर हो उसमें यह खाज़्यत होता है कि वो तुरंत अगर जलना भी होगा तो तुरंत जितना यह फास्ट ब्लास्ट होगा उतना यह नहीं होगा क्योंकि जिस condition में इसके जलने की situation आएगी उस condition में या तो MCB trip हो जाएगी या तो इसमें protection का लगा हुआ control उस समें sense करके इसको बचा लेगा और दूसरी जो खास बात आती है वो software programming को लेकर आता है ये other country के हिसाब से design किया गया होता है और यहां पर यह देखेंगे यह है swastika company के द्वारा design किया गया software होता है और software का मतलब ही होता है कि main जो उसमें system होता है उसकी working process होता है inverter का वो सारे depend करता है software उसमें कैसे हैं क्योंकि अब जो यहां का situation है इंडिया का या area में जो भी problem देखने को मिलते हैं या जिस हिजाब से इस जिस nature से उसको बनाया गया है inverter को जिस situation के हिसाब से उसमें software के अमसार ही उसका जो सारा जो programming होता है उसके अमसार भी है करता है या उसकी working होती है inverter की जैसे आप ATC system को देखें इस समय जो ठंडी का condition है कि battery हमारा जो है डाउन कंडिशन में चला जाता है या बैटरी डीप में हो जाती है ठंडी के कारण तो उस चीज को देखिए इसमें जो है स्वास्तिका में ATC system मिलेगा आपको जो की battery के सारे condition को रीड करता रहता है एक इंटीना के तुरू उसके जो battery का area है उसको sense करके उसके अमसार यानि वहाँ पे temperature क्या है यानि कितना वहाँ ठंडा है कितना गरम है वो दोनों situation को जो है read out करता है और उसके feedback के अमसार चार्जिंग को control करता है अगर वहाँ पे जरूरत है कि battery deep है तो वह उसके feedback को लेकर और उसके अमसार बैटरी को maintain करता रहता है उसके साथ साथ क्या होता है कि battery की life भी काफिया दिख हो जाती है क्योंकि battery का पूरा protection जो है उस पे depend हो जाता है यह लेड़ेशिट की मतलब बात कर रहे हैं और यही चीजें जो अब इधर जो lithium पे design की गई है इनवाटर उसमें भी internal है कि battery के सारे situation को जो है वो जो भी programming किया गया है वो बहुत ही उसको sense करके उसके performance और उसके battery की long life को देखते हुए उसमें design किया गया है इसलिए इसका ज तो यही कुछ चीजे थी जो बताना जरूरी था क्योंकि बहुत सारे काल आये थे जिसमें हमको पूछा गया था कि यह जो हमारा इस समय ट्रांसफार्मर लेस इनवाटर है उसका कैसा response है तो मैं सुचा कि एक वीडियो बना देना जरूरी है क्योंकि अभी फिरहाल जो नया होंगे इसमें भी बहुत सारे परिवर्तन होंगे क्योंकि जैसे इससे प्राबलम आते हैं उसको सुधार भी कर लिया जाता है तो उस हिसाब से आगे वाली जनरेशन जो होती है उसमें बेटर से बेटर रिस्पांद देने का को सिच किया जाता है ऐसे हर कंपनी करती है और पावर को लेकर जो सिच्वेशन है उस पर हर कंपनी बेटर से बेटर रिस्पांद देने के लिए काफी परियास कर रहे हैं आगे देखिए बहुत सारे टेक्नोलोजी देखने को मिलेंगे तो आज की वीडियो में बस नहीं मिलते हैं नहीं वीडियो है थैंकि दोस्ता झाल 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 झाल